जय हिंद दोस्तों, मैं Dr Rajeev यादव, मैं एक शिशु रोग विशेषज्ञ हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि फार्मूला फीड Sterile तरीके से किस तरह से बनाएं, उसे किस तरह से स्टोर करें, कब कब दें फार्मूला फीड, कितना कितना दें और फार्मूला फीड बनाते समय क्या क्या सावधानियाँ बरतें। देखिए, क्योंकि बच्चों की स्किन वेरी बहुत ज़्यादा डेलिकेट होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहती है, इसलिए क्या होता है उनको इन्फेक्शन लगने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है और इम्यूनिटी कम होने की वजह से बच्चे बार बार बीमार भी पड़ते हैं। इसलिए फार्मूला फीड बनाने की जो टेक्निक मैं आपको बताऊंगा ये बहुत ही अच्छी टेक्निक है और Sterile तरीके से बताऊंगा, ठीक है। तो लीजिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, formula milk बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ चीज़ें, जैसे कि formula milk, दो कटोरियाँ, एक चम्मच, एक फीडिंग बॉटल और गर्म पानी। तो ये है हमारा formula milk, जिसको बोलते हैं नैनप्रो वन। तो इसको हम अभी निकालते हैं। ये देखिए, ये निकाला हमने। इसमें अंदर एक स्कूप होता है, मतलब एक चम्मच होता है प्लास्टिक का। ये देखिए, ये रहा हमारा स्कूप। इसको क्या करना होता है, इसमें जब हम पाउडर लेते हैं तो जो पाउडर का पहाड़ बनता है उसको हमको लेवल करना होता है, ठीक है, लेवल स्पून, ठीक। ये देखिए, ये हमने अंदर डाला, ये देखिए पाउडर निकाला हमने। फिर क्या करेंगे, इसको लेवल करेंगे, लेवल करेंगे। ये देखिए, ये मैंने ऐसे करके इसको लेवल कर दिया। देखिए, ज़्यादा आएगा तो क्या हो, डाइल्यूशन प्रॉपर नहीं होगा, जितना रिक्वायरमेंट है, जितना बनाना है हम, ठीक है, अगर उससे ज़्यादा हम बने हमने बना दिया तो दूध बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा। मीठा होने से क्या रहेगा, बच्चे को जो स्वाद जो चाहिए रहता है वो नहीं मिल पाएगा। एक जो प्रॉपर जो डाइल्यूशन होता है वो इसलिए बताया जाता है कि बच्चे को इस तरह का स्वाद मिले जो मदर के Breast Milk के इक्विवेलेंट हो, ठीक है। इसलिए हम इसको क्या करते हैं, ऊपर से ऐसे कट कर देते हैं और ये देखिए अभी एकदम बराबर हो गया। देखिए, अब ये मात्रा को हमको क्या करना है, इसमें डालना है, इस कटोरी में हम डालेंगे, ठीक है। ये ऐसे हमने डाल दिया, ठीक, इसको यहाँ रख दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो पाउडर हमने डाला है इसको ऐसे बिखेर देंगे, ठीक, ऐसे ऐसे इस तरह से आपको बिखेर देना है, ठीक। अब इसको हम क्या करेंगे, इसमें इसमें हम 30 ml गर्म पानी लेंगे, 30 ml नाप के, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या किया है, ये बोतल ले रखी है, इसमें मार्क होता है, देखिए ये रहा, ये मार्क है, ये देखिए ये 50 ml का मार्क है, ये 40 ml का है, ये 30 ml का है। तो इतना 30 ml हम पानी भरेंगे इसमें, ठीक। या तो इससे आप ले सकते हैं या फिर आप इसे एक सिरिंज से भी ले सकते हैं। जैसे कि ये देखिए, एक 10 ml की सिरिंज आपने खोली, ये देखिए एक 10 ml की सिरिंज है, तो इससे आप ले सकते हैं। 10-10 करके आप 30 ml पानी इसमें ले सकते हैं। जैसे कि अभी मैं इससे लेने वाला हूँ। तो क्या करेंगे, इसकी निडल निकाल दें ऐसे करके, ये देखिए एक्स्ट्रा पानी इसको पोर कर देंगे वापस। ये देखिए, ये हमने नाप लिया, देखिए 10 ml, ठीक। अब ये हम 10 ml गर्म पानी इसमें डाल दिए, ये हो गया। अभी हम दोबारा लेंगे 10 ml।
पानी कितना गर्म होना चाहिए?
पानी रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। यूजली जो उबाल के जो नॉर्मल किया गया पानी होता है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, रूम टेम्परेचर वाला पानी। तो इस तरह से हमारा 30 ml हो जाएगा।
ये देखिए, ये तीस दस एम एल, तो इस तरह से हमारा तीस एम एल हो गया। अभी हम इसको यहाँ पे रख देंगे। अभी क्या करेंगे, हमारा जो ये है, अभी जो सिरिंज है हमारी, ठीक है, ये Sterile सरफेस है, Sterile सरफेस, तो मैंने इसको वापस लगा दिया, निडल को वापस सिरिंज में लगा दिया। अब इसको यहाँ पे रख दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ऐसे फेंटेंगे, ठीक है, अच्छे से घोलेंगे इसको। ये देखिए मैं घोल रहा हूँ, ठीक है। एक बार जब ये घुल जाएगा तो इसको हमको फिर फेंटना पड़ेगा। फेंटेंगे कैसे, अभी मैं बताऊँगा आपको, है ना। तो अभी हम क्या करेंगे, अब इसको अच्छे से फेंटेंगे। फेंटेंगे कैसे, ये वापस ये जो है, जैसे हम होली में पिचकारी जैसे ऐसे निकालते थे ना, होली में रंग निकालते थे, उसको वापस डालते थे, सेम वैसे ही करना है आपको। ये देखिए हमने निडल को अलग किया, उसके बाद अब इसमें से दस एम एल लिया, ये देखिए ये खींच लिया हमने। अब इसको वापस इसमें पुश करेंगे जब तक कि इसमें झाग ना बन जाए, ठीक।
ज़रूरी है।
झाग बनाना जरूरी इसलिए है ताकि झाग बनना एक निशानी होती है कि जो पाउडर है दूध के मतलब पानी के साथ अच्छे से घुल गया है, ठीक। तो ये हमारा अभी मिल्क तैयार है। देखिए आप इसको देख सकते हैं कि पूरा अच्छी तरह ये घुल गया है, इसमें रवे के कोई भी कण नहीं है, एकदम अच्छे से मिल गया है। और इसको आप क्या कर सकते हैं, तीस एम एल, ठीक है, इसको आप पहले हाथ पे ले लीजिए थोड़ा सा कि किस तरह का बना है ये, टेस्ट कैसा है। ये चला गया। अब देखिए एग्जैक्ट आपका वही आ रहा है, ये देखिए, देखा आपने, पचास एम एल के नीचे देखिए एक चालीस एम एल की वो है मार्क है, फिर उसके बाद एक नीचे तीस एम एल, तो इस तरह से ये तीस एम एल दूध बन गया। तो दोस्तों अभी आपने देखा कि हम formula milk kaise बनाएंगे और formula milk बनाने की स्टाइल टेक्निक मैंने आपको बता दी है। ये चीज़ ध्यान रखने की बात है कि जो formula milk बना रहा है उसको ये ध्यान रखना है कि सरफेस जो है Sterile होनी चाहिए, उसके हाथ अच्छे से साबुन से धुले हुए होने चाहिए और हो सके तो आप एक एप्रन या गाउन पहन लें बनाने के पहले, और सर को जो जुड़ा होता है उसको अच्छे से बांध लें ताकि कोई भी मतलब उसमें कोई डस्ट पार्टिकल्स कोई ना जाए, ठीक है, आपके शरीर का कोई बाल ना गिरे उसमें और पसीने की बूंदें ना जाएं, इसलिए अच्छे से फेस को क्लीन करके पोंछ के, ठीक है, एक Sterile एनवायरनमेंट में उसका टॉप मिल्क बनाना है बच्चे का। और टॉप मिल्क को बनाने के बाद कितनी देर तक स्टोर करें, तो यूजली क्या है, एक बार जैसे आपने बना लिया तो उसको फ्रिज में करीब बारह घंटे तक आप रख सकते हैं। और जैसे room room temperature room temperature पे क्या गर्म होने की वजह से वो ख़राब हो सकता है, तो यूजली उसे फ्रिज में रखें बारह घंटे तक। और जैसे मान लीजिए अगर आपने बच्चे को पिला दिया है, ठीक है, मान लीजिए थोड़ा सा अगर यूज़ हो गया है तो उसको क्या करें कि जितना पिया है बच्चा उतना पिला दें और उसके बाद जो बचा हुआ है उसको डिस्कार्ड कर दें। फिर से आप एक नया टॉप मिल्क बनाएं जब बनाएंगे तो। और कितना कितना दें टॉप मिल्क, कब कब दें, मतलब कि, किन किन परिस्थितियों में टॉप मिल्क की ज़रूरत होती है, formula milk की ज़रूरत होती है। देखिए यूजली क्या होता है, पहले छः महीने तक एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड देना होता है बच्चे को, मतलब सिर्फ माँ का दूध। लेकिन कुछ कारण कारणवश माँ का दूध अच्छे से नहीं आता है, जैसे कि अगर माँ स्ट्रेस में है, माँ किसी पेन में है, सर्जरी हुई है माँ की, जैसे एल एस सी एस हुआ हुआ है, या फिर शरीर में कोई इन्फेक्शन है जैसे वायरल फीवर हो गया है, या फिर शरीर में कोई बॉयल हो गया है, ग्लूटियल एब्सेस हो गया है, या जैसे नॉर्मल डिलीवरी के बाद क्या स्कार जल्दी हील नहीं होता है तो उसकी वजह से पेन में है माँ, तो दूध कम आना शुरू हो जाता है। ऐसी अवस्था में बच्चे को टॉप मिल्क की ज़रूरत होती है, मतलब formula milk की ज़रूरत होती है, जो कि मैंने आपको अभी बताया कैसे बनाना है। तो जैसे मान लीजिए आज कोई बच्चा पैदा हुआ, उसका वजन तीन के जी है, तो हम उसको क्या करेंगे, बच्चे का जितना वजन होता है उसमें हम पाँच का गुणा कर देते हैं। जैसे मान लीजिए तीन के जी का बच्चा है तो उसमें हम पाँच का गुणा कर देंगे, तो मतलब कितना हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह। तो इस तरह से आज का बच्चे का रिक्वायरमेंट होगा पंद्रह एम एल हर दो दो घंटे, मतलब पंद्रह एम एल टू आवरली, क्योंकि बारह घंटे को हम दो दो घंटे की फीड के हिसाब से डिवाइड करते हैं। तो मतलब चौबीस घंटे को हम बारह बारह घंटे के, मतलब चौबीस घंटे को हम दो दो घंटे की फीड के हिसाब से डिवाइड करते हैं। तो इस तरह से एक दिन में बारह फीड बनती है। तो पहली जो फीड होगी बच्चे की वो पंद्रह पंद्रह एम एल वाली होगी। पहली जो फीड होगी बच्चे की वो पंद्रह पंद्रह एम एल टू आवरली होगी, मतलब आज के दिन, डे वन के दिन। डे टू के दिन हम क्या करते हैं, इसमें हम पाँच पाँच जोड़ते जाएंगे। जैसे आज पंद्रह एम एल टू आवरली दिया तो कल क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एम एल टू आवरली, इस तरह से। तो पहले छः महीने तक यूजली मम्मी को, मतलब बच्चे को मदर का दूध देते हैं। अगर मदर का दूध कम आ रहा है तो टॉप मिल्क आप दे सकते हैं, formula milk. और देखिए formula milk कब नहीं देना चाहिए। देखिए क्या होता है, मान लीजिए आपने बनाया मिल्क और देना शुरू किया बच्चे को, उसके बाद अचानक से मुंह में चारों ओर उसके रैशेज शुरू हो गए या फिर दाने आने आ गए, सूजन आ गई लिप्स वगैरह में, और पीने के बाद बच्चा असहज महसूस कर रहा है। असहज मतलब उसका पेट फूलने लगा है, बच्चे का जी मिचला रहा है, बच्चा उल्टी कर रहा है और एक पोस्चर में नहीं है, तड़प रहा है बच्चा, मतलब ऐंठन हो रही है उसके पेट में। तो ऐसी अवस्था में formula milk ना दें उसको और निकटवर्ती डॉक्टर के पास ले जाएं और उसकी अच्छे से जांच कराएं। हो सकता है कि कोई प्रॉब्लम हो बच्चे को, हो सकता है कोलिक हो रहा हो उसकी वजह से बच्चे को, और स्किन चूँकि सेंसिटिव होती है तो ऐसा formula milk अगर एलर्जी कर रहा है बच्चे को तो उसको स्टॉप कर दें, कोई और ब्रांड इस्तेमाल कर लें, जैसे कि सिमिलैक हो गया, नैन प्रो वन हो गया, कोई कोई भी अदर ब्रांड। मतलब मान लीजिए अगर सिमिलैक से हो रहा है तो आप नैन प्रो वन पे आ जाइए, नैन प्रो वन से हो रहा है तो सिमिलैक पे आ जाइए, और या सेरेलैक वन पे आ जाइए, ठीक है। तो इस तरह से आप ब्रांड बदल के भी देख सकते हैं। मान लीजिए अगर कोई प्रीटर्म बच्चा है, उसका वजन नहीं बढ़ रहा है, है ना, और मदर का भी दूध नहीं आ रहा है, तो ऐसी अवस्था में क्या करें? तो ऐसी अवस्था में आपको तो formula milk पे डिपेंडेंट होना पड़ेगा, और बच्चे का वजन चूंकि कम है तो उसको जल्दी जल्दी अपने को बढ़ाना है, तो क्या करेंगे, एक Lactodex वन करके आता है, Lactodex सैशेट आता है, ये होता है ह्यूमन मिल्क फोर्टिफायर। तो इसको हम टॉप मिल्क में भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने तीस एम एल दूध बनाया है ना, तो एक तीस एम एल दूध में तीस एम एल दूध में आप क्या करें, Lactodex का वन थर्ड शैशे देना शुरू करें। वन थर्ड शैशे हर दो दो घंटे में बच्चे को देना शुरू करें, और पहले तीन दिन तक उसको वन थर्ड शैशे दीजिए, फिर अगले तीन दिन उसको हाफ शैशे हाफ शैशे कर दीजिए, फिर उसके बाद देन जब बच्चे का ग्रोथ होने लगे तो और उसको बढ़ा सकते हैं आप, एक एक शैशे भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि बच्चे का जो रिक्वायरमेंट, न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट है वो तो पूरा होगा ही, साथ में कुछ फोर्टिफिकेशन भी हो जाएगा मिल्क का, ठीक है। तो इससे क्या होगा, उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो अच्छे से पूरी होगी और बच्चा जल्दी जल्दी ग्रो करेगा। कुछ माताओं ने मुझसे पूछा है कि क्या बच्चे को पानी दे सकते हैं? तो जी हाँ, पानी दे सकते हैं बच्चे को, लेकिन जो मतलब फर्स्ट सिक्स मंथ वाला बच्चा होता है यूजली उसको क्या होता है, पानी की जितनी उसकी रिक्वायरमेंट है वो तो मदर मिल्क से ही पूरी हो जाती है। तो मेरे हिसाब से उसको और पानी देने की और आई आई पी की जो रिकमेंडेशन है उसके हिसाब से उसको अतिरिक्त पानी देने की ज़रूरत नहीं है। पानी देने की तभी रिक्वायरमेंट होती है जब बच्चा लूज मोशन कर रहा है, उसका लूज मोशन ज़्यादा हो रहा है और साथ में डिहाइड्रेशन के साइंस हैं, जैसे कि आइज़ बॉल संकन, आइज़ संकन हो गई है, आई का निचला सिरा यहाँ पे संकन हो गया यहाँ पे, और बच्चे की जो तालू है यहाँ पे जो होती है एंटीरियर फ्रंटल जिसको बोलते हैं, वो ज़्यादा धंस रही है, बच्चा मुंह में उंगली डालने पर चूस नहीं रहा है, एक ही अवस्था में लेटा हुआ है, चित लेटा हुआ है, रेस्ट वो हो गया है, चिड़चिड़ा सा हो गया है या सुस्त हो गया है बच्चा, और जो उसकी स्किन टर्जर है वो मोर देन टू सेकेंड होगी। स्किन टर्जर मतलब हम पेट में यहाँ पे ऐसे प्रेस करके, इधर जैसे यहाँ पे हमने प्रेस किया ऐसे करके यहाँ चमड़ी को खींचते हैं और छोड़ते हैं, तो उसके रिग्रेस होने में जो टाइम लगता है उसको बोलते हैं स्किन टर्जर। तो अगर मतलब स्किन पिंच, तो स्किन पिंच अगर दो सेकंड से ज़्यादा का है तो तो भी बच्चे को डिहाइड्रेशन है। तो ऐसी अवस्था में हम उसको डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए हम उसको पानी दे सकते हैं। तो पानी का भी ऐसा है कि सिप्स ऑफ वाटर से हम स्टार्ट करेंगे, चम्मच चम्मच करके देंगे, और जितना उसका फीड का रिक्वायरमेंट है उतना आप दे सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए बच्चा जैसे तीन के जी का है तो उसका जैसे पहले दिन का फीड का रिक्वायरमेंट होता है फाइव एम एल पर के जी, मतलब पंद्रह एम एल, तो उतना एम एल आप हर तीन हर दो दो घंटे में उसको पानी दे सकते हैं अगर डिहाइड्रेशन ज़्यादा है तो, ठीक है। और साथ में डिहाइड्रेशन में क्या करना होता है, आपको एंट्रोजर्मिना ओरल सॉल्यूशन भी देना होता है बच्चे को एक एक सुबह शाम। और अगर छः महीने से कम का बच्चा है तो उसको जिंक, छः महीने से कम का और छः महीने से ज़्यादा का जो बच्चा है उसको हम जिंक भी देते हैं। जैसे कि छः महीने से कम का बच्चा है तो उसको two point five M L daily देंगे सिरप जिंकोनिया फॉर फोर्टीन डेज़, और छः महीने से ऊपर का है तो उसको फाइव एम एल ओ डी देंगे और नेक्स्ट फोर्टीन डेज़ तक।
अगर ठीक है।
और गर्मियों में बच्चों का कैसे ध्यान रखें इस पर भी हमने एक वीडियो बनाया है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, मैं उसका लिंक डाल दूंगा। और इसी तरह की जानकारियों से भरे वीडियो लेकर मैं आपके सामने आगे भी उपस्थित होता रहूँगा। तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।